हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और इस नेगेटिव माहौल में भी खुद को पॉजिटिव बनाए रखेंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HSSC भर्तियों पर Ravish Kumar का बड़ा तंज। अगर आप जानना चाहते हैं पूरी न्यूज़ तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। मैं पूजा स्वागत करती हूँ आपका aadarsh academy sirsa के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है कि सरकार, अ, पूरी तरीके से घिर चुकी है। सरकार से हर वर्ग परेशान है, चाहे वो स्टूडेंट्स हो, चाहे वो व्यापारी हो या फिर किसान हो। हर वर्ग किसी न किसी कारण से सरकार से परेशान ज़रूर है। अब सरकार जो है पॉजिटिव माहौल बनाए रखने के लिए, यानी मैं हरियाणा की बात कर रही हूँ, सरकार पॉजिटिव माहौल क्रिएट करने के लिए, स्टूडेंट्स को खुश करने के लिए नई भर्ती जो है वो ज़रूर निकालेगी। नई भर्ती की जो न्यूज़ सामने आ रही है उसमें बोला जा रहा है कि new Cet जो है वो जून के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स को खुश करने के लिए सरकार को न्यू वैकेंसी तो निकालनी ही पड़ेगी, लेकिन पहले वाली जो भर्ती है यानी जो CET है, चाहे वो ग्रुप सी हो या ग्रुप डी का जो पेंडिंग रिजल्ट हो, वो अभी तक लटक रहा है। बेरोज़गार जो है टाइम टाइम पर बेरोज़गारों की बारात निकाल रहे हैं। अगर आप इस माहौल के अंदर भी खुद को पॉजिटिव रखने में कामयाब रहे तो आप एक दिन लाइफ के अंदर ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो हमारी एकेडमी के ऊपर ऑफलाइन बैच स्टार्ट है। आ, दो टाइमिंग रहेगी, सुबह नौ बजे से लेके, सॉरी सुबह दस बजे से लेके दो बजे तक और दो बजे से लेके पाँच बजे तक। HSSc CET के न्यू बैच जो है वो स्टार्ट है, आप आके डेमो लेके देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो में आप लोगों के लिए क्या न्यूज़ है। अब आपको पता है कि स्टूडेंट तो हर तरीके से परेशान है ही। Ravish Kumar ने भर्तियों के ऊपर क्या बोला उसके बारे में हम, अ, इसमें चर्चा करेंगे। स्टूडेंट्स का मुद्दा जो है हरियाणा में बहुत ज़्यादा मतलब पीक के ऊपर है। अ, स्टूडेंट्स जगह-जगह आंदोलन कर रहे हैं, जगह-जगह बारात निकाल रहे हैं। अब एक, एक ही ऐसा इंसान है जिसने नेशनल लेवल के ऊपर स्टूडेंट्स के दर्द को समझा, हरियाणा के स्टूडेंट्स के दर्द को समझा और उसको नेशनल लेवल के ऊपर अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर ट्वीट करा। अब उन्होंने क्या ट्वीट करा है, क्यों ट्वीट करा है, वो हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे, ठीक है। तो क्या ये मुद्दा है उसके लिए मैं आपको बता देती हूँ। तो ये हमारे पास एक कार्ड है, हरियाणा के जो बेरोजगार हैं जो CET को पूरा करवाना चाहते हैं, उन्होंने ये कार्ड जो है वो छपवाए हैं और ये कार्ड जो है उन्होंने हर किसी को सेंड करे हैं, लेकिन किसी ने भी उसके ऊपर संज्ञान नहीं लिया। सिर्फ एक ही इंसान है Ravish Kumar, जिन्होंने इसके ऊपर संज्ञान, संज्ञान लेते हुए अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर ट्वीट किए हैं।
अब इस कार्ड में क्या है, इस कार्ड में आपको पता है कि हरियाणा में बेरोजगारों की बारात निकाली थी। पहले करनाल और जींद में ऐसा हो चुका है। अब आज 12 मई को, यानी 12 मई 2024 को एक और बेरोजगारों की बारात निकाली जा रही है, जिसके अंदर ये कार्ड जो है वो छपवाए गए हैं और ये कार्ड जो है वो सबको भेजे गए थे, जिस पे Ravish Kumar ने ट्वीट करते हुए कहा है। अब क्या कहा है वो देखिए इसके अंदर Ravish Kumar ने बोला है कि शादी का कार्ड मिला है, लिखा है कि 12 मई को हरियाणा में बेरोजगारों की बारात निकलेगी। कई बार ऐसे मैसेज पर यकीन नहीं होता है। हमारे युवा इतने मन से सांप्रदायिक बनाए गए, राष्ट्रवाद के नाम पर नफरती बनाए गए, लेकिन रोजगार की बारी आई तो बेकार हो गए। हर मतलब स्टूडेंट्स किस लिए पढ़ाई करता है, इसीलिए पढ़ाई करता है ना कि उसको एंड में आके कम से कम रोजगार तो मिले। अब एक स्टूडेंट ऐसा होता है कि जिसने पूरे मन से तैयारी भी करी, उसने पूरे मन से पेपर भी दिया, उसके मार्क्स भी बहुत अच्छे बन रहे हैं, लेकिन फिर भी वो कोर्ट के धक्के खा रहे हैं, उसकी कोई भी गलती नहीं है। इस टाइम पर जहां उसको ये पूरी उम्मीद हो चुकी थी कि इस बार मेरा पेपर अच्छा हो गया, मैंने बहुत अच्छी मेहनत करी, इस बार तो नौकरी लग जाएगी, लेकिन इस बार फिर ऐसा हुआ। पाँच साल से हरियाणा का जो युवा है वो तैयारी कर रहा है, लेकिन कोई भी भर्ती जो है वो कंप्लीट नहीं हो रही है। पाँच साल का इंतज़ार, कम से कम जिनका जिनके वोट पर राज किया है उन्हें तो नहीं सताते। ऐसी वर्डिंग की है भी Ravish Kumar ने। युवाओं बारात मत निकालो, प्रधानमंत्री से पूछो कि क्या मुसलमानों के चलते पाँच साल से भर्ती नहीं हुई। जब प्रधानमंत्री हर बात में मुसलमान का नाम ले ले, आ, ले तो तुम भी मुसलमानों का नाम लेकर पूछा करो। ये जो ट्वीट है वो Ravish Kumar ने अपने ट्विटर हैंडल पर करा है और हरियाणा के युवाओं का जो दर्द है वो उन्होंने समझा है। तो ये एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है कि स्टूडेंट के दर्द को समझकर Ravish Kumar ने ट्वीट करा है। जहां कोई भी आगे नहीं आ रहा था वहां Ravish Kumar आगे आए हैं। तो आज की वीडियो आपको यही बताने के लिए थी और प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या के अंदर जहां भी कोई प्रोटेस्ट हो वहां पे पहुंचा करो, क्योंकि अगर हरियाणा में भर्तियों को पूरा करवाना है तो इस सोई हुई सरकार को जगाना पड़ेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। Thank you.